आशनाई के चक्कर में प्रेमी नीरज को प्यार की जगह मोत मिली तो प्रेमीका को पती सहीद गिरफतार कर पुलीस जेल भेजने की तयारी कर रही है शनिवार को कट्रा कोत्वालिक शेतर में अचेत मिले नीरज की मौत के बाद पुलीस ने हत्याकान का खुलासा कर पती पतनी को गिरफतार कर लिया उनके कबजे से गैस सिलेंडर और इट बरामत की है मिर्जापुर नगर के कट्रा कोत्वालिक शेतर के डंगहर महले में शनिवार की सुभई उस समय संसनी फैल गे थी जब स्थानिय नागरिकों ने सुरेकापुरम कॉलिन निवासी एक युवक को अचेता व्यस्ता में लहुल्वान देखा जांच में जूटी पुलिस ने हत्याकान का 24 घंटे के अंदर ही अनावरन कर दिया सुरेकापुरम निवासी नीरज श्रिवास्तव पुत्र रमेश चनर श्रिवास्तव मोबाइल पार्स के सप्लाई का काम क्यार करता था बीते शुक्रवार की रात वह परीजनों के दोस्त के साथ चाकरन कारेकरम में जाने की बात कहकर घर से लगबग साड़े नौ बचे निकला था शनिवार की सुभै डंगहर इलाके में नीरज कमी रूप में घायल अवस्ता में मिला था मौके पर पहुचे परीजन नीरज को लेकर अस्पिताल पहुचे चिकित्सकों ने नीरज को मृद घोशित कर दिया सूचना मिलते ही पुलिस हरकत में आ गई मौके पर पहुचे एसपी ने मुआइना कर निर्देश दिया था पुली प्रशासनिक ताकत इस हत्याकान का परदाफाश करने में लग गई रविवार को एक शेत्रदिकारी ने कट्रा कोत्वाली में पत्रकार वर्ता कर हत्याकान का खुला साक्या बताया कि आशनाई में प्रेमिका ने अपने पती के साथ मिलकर युवक की हत्या कर दी उन्होंने बताया कि नीरज के प्रेमिका की शादी हो गई थी पती और उसका एक अन्यभाई दोनों मिलकर दिन राद बाहर काम क्या करते थी इसके बावजुद नीरज प्रेमिका के घर आया जाया करता था कटना वाले दिन भी युवक उसके घर पहुचा था इस भी इज प्रेमिका का पती घर आ गया दोनों पती पत्नी ने मिलकर नीरज के सिर पर सिलेंडर से प्राहार कर घायल वस्ता में छोड़ दिया ये वक लहुलुहान अवस्ता में कुछ दूर जाकर गिर पड़ा रात भर ठेंड में बाहार पढ़ा रहा सुहस्थान ये लोगों की सूचना पर पहुचे भाई ने उसे अस्पिताल लेकर पहुचा लेकिन तब उसकी मौत हो चिकी थी पती पत्नी को गिरफतार कर हत्या में प्रयोग छोटा गैस सिलेंडर और इट बरामत की गई है ये नीरज सिर्वास्तो सुलेखा परूम कालोनी का रहने वाला है 27 की रात में विशाल यादो के घर गया था उसकी पत्नी से उसके कुछ अवैद संबन थे और अचानक उसकी पती आ गया इसे गैस की छोटा सा सिलेंडर था उसे मार दिया इसे चोटे लग गई और उसे अस्पताल ले जाते समय उसकी मुर्त हो गई और इसका मुकदमा लिखा गया है मुकदमा लिखने के बाद उसको घर से उसकी पत्नी उसकी पती को गिफ्तार किया गया है